बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बना रहे हैं Beef paya. बहुत लजीज, बहुत आसान रेसिपी है। जब आप बनाएंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। तो हम बनाना शुरू करते हैं। तो हमें पाए क्लीन करने हैं, धोने हैं। तो एक देगची में हम पानी लेंगे, इसमें बॉयल आ जाएगा तो पाए डाल देंगे। पाए डालेंगे और तेज़ आंच में हमें ये काम करना है। तो पाए डालने के बाद हम अच्छे से हिलाएंगे। ये पाया क्लीन करने का बहुत अच्छा तरीका है। कवर लगा के उबाली देंगे। उबाली आ चुकी है, एक बॉयल आ जाएगा, हम चूल्हा बंद कर देंगे। इस तरीके से हमारे पाए बहुत अच्छे धुल जाते हैं, साफ़ सुथरे हो जाते हैं। ठीक है, देखिए ये पाया हमारा बॉयल हो चुका है एक पानी, और इसे हम धोएंगे। ठीक है, खुला पानी हमें धोना है, इसकी स्मेल निकल जाए और साफ़ हो जाए, इसलिए हम एक पानी धोएंगे। तो अच्छी तरह हम पानी डालेंगे और अच्छे से हिला हिला के और मसल मसल के एक एक पाया मसल के हम धोएंगे। और हमारा पाया बहुत अच्छे से क्लीन हो चुका है। तो अब हम इसे बाहर निकालेंगे, सारा पाया हम बाहर कर लेंगे और फिर हम इसी देगचे को धोएंगे। धोने के बाद इसमें हम पाए डाल देंगे। इसका वज़न है ढाई किलो या तीन किलो भी ले सकते हैं। जो स्पाइसी हम डालेंगे वो तीन किलो में भी डाले जा सकते हैं, ढाई किलो में भी। ठीक है, तो ढाई किलो हमारा पाया है, इसमें पानी डालेंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस पाया डीप हो जाए इतना पानी डालेंगे। लहसुन अदरक डाल देंगे, ये बारीक पिसा हुआ लहसुन अदरक है बगैर पानी के एक टेबल स्पून। थोड़ी सी प्याज, आप देख सकते हैं कितनी सी प्याज है, ये डालेंगे फ्लेवर के लिए। और हल्दी डाल देंगे हम एक टीस्पून। इसके बाद हमें थोड़े खड़े गरम मसाले डालने हैं, साबित मसाले। ये दस काली मिर्ची हैं, आठ लौंगे हैं तकरीबन, और दालचीनी का एक पीस है। ठीक है, ये डालेंगे। नमक एक टेबल स्पून डाल देंगे हम। और बस ये डालने के बाद हम अच्छे से इसे हिलाएंगे और एक उबाल देंगे। ठीक है, हम बना रहे पायों की यखनी, तो बस हम इसे उबाल देंगे और दो तेज़ पत्ते भी डाल देंगे साथ में। ठीक है, अच्छे से हिलाएंगे, मिक्स करेंगे। अच्छे से हिलाने के बाद हम कवर लगाएंगे, तेज़ आंच करके बॉयल आ जाए। ये देखिए बॉयल आ चुका है। अब बॉयल आने के बाद हम हिलाएंगे और हल्की आंच करेंगे और कवर लगा के इसे हम पकाएंगे। इतनी आंच में हम आठ घंटे पका रहे हैं, पायों के ऊपर होता है। तो बहुत से पाए छः घंटे में भी गल जाते हैं, ये आठ घंटे में गले हैं। तो आप चेक कर लीजिएगा आपके कितनी देर में गलेंगे। तो देखिए ये गल चुके हैं, बहुत अच्छे से गले हैं। तो आपको चेक कराते हैं कितने गले हुए होने चाहिए। तो बस पाया हमारा अच्छे से देखे गल चुका है और हम ढक देंगे। इसके बाद हमें भुनाई करनी है मसालों की। तो हमें ऑयल चाहिए तेज़ गरम, 250 ग्राम ऑयल लेंगे। 250 ग्राम प्याज हम फ्राई करेंगे इसमें डालकर। 300 ग्राम भी ले सकते हैं, देसी प्याज है तो। लाल प्याज है तो आप 250 ग्राम लेंगे। ठीक है, लाल छिलकों वाली प्याज होती है वो मीठी होती है, देसी प्याज होती है पिंक कलर की। तो देखिए हम सुनहरी कर रहे हैं, बस चूल्हा बंद करेंगे और फटाफट हम प्याज बाहर निकाल लेंगे।
तो ये हमारी प्याज फ्राई हो चुकी है। उसी ऑयल में हम प्याज पिसी हुई, बिल्कुल बारीक पिसी हुई प्याज डाल देंगे 250 ग्राम या 300 ग्राम भी डाल सकते हैं। तो ये प्याज डालने के बाद हम लाइट पिंक करेंगे, इसका कलर तेज़ नहीं करना, लाइट पिंक प्याज करेंगे। लाइट पिंक हमारी प्याज हो चुकी है, पिसी हुई प्याज लाइट पिंक हो चुकी है। लहसुन अदरक दो टेबल स्पून डालेंगे। ये डालने के बाद एक मिनट हम हल्की या दरमियानी आंच में हम भूनेंगे। तो आप देख सकते हैं बस इतना भूना है, इसका कलर हमने चेंज नहीं किया लहसुन अदरक का, और बहुत हल्की आंच कर देंगे। दो टेबल स्पून सुरख मिर्च पाउडर डाल देंगे, धनिया पाउडर दो टेबल स्पून डालेंगे, हल्दी एक टीस्पून, गरम मसाला पाउडर भर के डालेंगे एक टेबल स्पून। ठीक है, ये ज़रूर डालिएगा गरम मसाला पाउडर। ये डालने के बाद हम डाल रहे हैं नमक एक टेबल स्पून भर के, ये डाल देंगे और बहुत हल्की आंच में हम दो मिनट के लिए भूनेंगे। ठीक है, आंच हमारी तेज़ होगी तो हमारे मसाले जल जाएंगे। आपको लग रहा है आपके मसाले जल रहे हैं या इसमें तेज़ कलर आ रहा है तो पानी का छींटा मार सकते हैं। ठीक है, तो हम मसालों की भुनाई करेंगे बहुत लो फ्लेम में। आप देख सकते हैं कितनी लाइट हमारे बबल्स इसमें आ रहे हैं। दो मिनट के लिए हम भुनाई करेंगे। तो देखिए दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें दही डाल देंगे। ढाई सौ ग्राम दही, ये दही खट्टा नहीं होना चाहिए। दही डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत अच्छे से हमें मसाला मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हम लो फ्लेम करेंगे और 20 मिनट के लिए इस मसाले को पकने के लिए रख देंगे। तो हम रख रहे हैं 20 मिनट के लिए लो फ्लेम में हमारे मसाले पके। तो जब तक हम ये मसाले पीसते हैं, ज़ीरा फुल भर के एक टेबल स्पून है, इलायची छः सात ले लेंगे और जावत्री जायफल है, झालियाँ जितने बड़े हमारे दाने हैं जावत्री के और जायफ जायफल के और जावत्री की दो स्टिक है। ठीक है, जावत्री जायफल आप देख चुके हैं, इसका बारीक पाउडर करेंगे जो मैं कर चुकी हूँ। और 20 मिनट बाद हम अपने मसालों को चेक करते हैं। ये देखिए बहुत लो फ्लेम में बहुत अच्छे खुशबूदार हमारे मसाले ये भुनाई हो चुके हैं, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये भून चुके हैं। ठीक है, और अब हम इसमें पाया डाल देंगे। ये हमारा गला हुआ पाया है। अब हम ये सारा पाया निकालेंगे और हम उस मसाले में डालेंगे। आप चाहे तो किसी बड़े छन्ने से भी उठा सकते हैं इन पायों को। तेज़ आंच करके हम मसाला में ये पाए डाल के भूनेंगे। ठीक है, तकरीबन हम पाँच मिनट के लिए भूनेंगे।
मसाला और पाए को हम पका रहे हैं, तेज़ आंच में इसकी भुनाई कर रहे हैं और जब तक हम प्याज का चूरा करते हैं। तो देखिए प्याज चूरा हो चुकी है और इसे हम चेक करते हैं। तो पाँच मिनट इसकी भुनाई करनी है, तेज़ आंच में पाँच मिनट भी लगते हैं, छः मिनट भी लग जाते हैं। बस हम भुनाई करेंगे तेज़ आंच में। ये भुन चुके हैं देखिए, इस पर हम पिसी हुई प्याज डाल देंगे। और जो पाउडर हमने जावती जायफल ज़ीरा का बनाया था वो डाल देंगे। ये डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी भी आंच हमारी तेज़ है, बहुत अच्छे से हमें मिक्स करना है। ये मसाले डालने के बाद हम तेज़ आंच में भुनाई कर रहे हैं। ये भुनाई हो जाएगी तो हम हल्की आंच में पाँच मिनट का दम लगाएंगे। ये देखिए पाँच मिनट बाद बहुत ज़बरदस्त खुशबुएं आ रही है, ये तैयार है। अब हम ये पाया सारा यखनी में डाल देंगे। ठीक है, आपका शोरबा कितना रखना है, आपको शोरबा इतना रखना है तो ये ये यखनी ठीक है। आपको गाढ़ा रखना है तो आप यखनी को आप ड्राई कर सकते हैं, तेज़ आंच में आप यखनी कम कर सकते हैं। और अच्छे से हिला के बॉयल देकर हल्की आंच में रख देंगे। जब तक हम हरा धनिया कटिंग करेंगे, सारी सब्जियां अच्छे से वॉश होनी चाहिए। तो हरी मिर्चें बारीक बारीक कटिंग करेंगे और इसके बीज भी हटा देंगे हम। तो अदरक भी हम कटिंग कर लेंगे, नींबू कटिंग करेंगे और इसके बीज भी हटा देंगे। तो देखिए हमारा बहुत अच्छा ये खुशबूदार पाया बन के तैयार हुआ है। जब आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे आपको बहुत मज़ा आएगा। ये बहुत जायके वाले बहुत लजीज बनते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, अपनी दुआ में मुझे याद रखें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ मैं हाजिर होंगी। आपसे ज़्यादा चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।